हेलो दोस्तों, आज हम लोग EVs का ये जो EVs क्लास फोर का लेसन फोर पढ़ने वाले हैं, ठीक है। लेसन फोर है हमारा अमृता की कहानी। तो CTET Paper-1 के लिए हम लोग EVs cover कर रहे हैं। तो आज हम लोग लेसन फोर के बारे में कुछ बहुत ही छोटे-छोटे और इम्पोर्टेंट फैक्ट और पॉइंट देखने वाले हैं। तो अपना पेन और पेपर ले लीजिए और पॉइंट को नोट करते जाइए। यहाँ सबसे पहले पॉइंट आप लोग लिखिएगा कि राजस्थान में जोधपुर के पास खेजड़ी गांव की रहने वाली थी। तो ये फर्स्ट पॉइंट आप लोग लिखिएगा कि खेजड़ली गांव कहाँ है। खेजड़ली गांव जो है जोधपुर राजस्थान में है। आपका सबसे फर्स्ट पॉइंट ये यहाँ से यही बनता है कि खेजड़ली गांव जोधपुर राजस्थान में। इसको बिल्कुल आप लोग लिखिएगा क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट और पॉइंट है जिससे डायरेक्ट क्वेश्चन एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं। उसके बाद एक पॉइंट ये आता है कि उसके गांव में खेजड़ी के बहुत सारे पेड़ थे, इसलिए उसका गांव खेजड़ली पड़ा। यहाँ उस गांव का नाम खेजड़ली क्यों पड़ा? क्योंकि उस गांव में खेजड़ी के बहुत सारे पेड़ थे। तो सेकेंड पॉइंट आप लोग लिखिएगा कि खेजड़ली गांव का नाम खेजड़ली क्यों पड़ा? क्योंकि वहाँ खेजड़ी के बहुत सारे पेड़ थे। अब नेक्स्ट पॉइंट है कि आज 300 साल बाद भी 300 साल बाद भी यहाँ के लोगों को विश्नोई कहा, कहा जाता है, विश्नोई कहलाते हैं। पेड़ों और जानवरों की रक्षा करते हैं ये लोग जो हैं। तो जो नेक्स्ट पॉइंट बनेगा वो ये है कि यहाँ के लोगों को, यानी कि इस गांव के खेजड़ली गांव के लोगों को विश्नोई कहा जाता है, ठीक है। अब नेक्स्ट पॉइंट है खेजड़ी। यह पेड़ रेगिस्तानी इलाके में खूब पाया जाता है। तो खेजड़ी का जो पेड़ होता है वो रेगिस्तानी इलाकों में पाया जाता है। नेक्स्ट लिखिएगा, इसे ज़्यादा पानी की ज़रूरत नहीं होती है। इस पेड़ को बढ़ने के लिए, खेजड़ी पेड़ को बढ़ने के लिए ज़्यादा पानी की ज़रूरत नहीं होती है। इस पेड़ की छाल दवा के काम आती है और इसकी लकड़ी को कीड़ा भी नहीं लगता है, ठीक है। तो खेजड़ी का जो वृक्ष है उसके लकड़ी को कीड़ा नहीं लगता है। इस पेड़ की फलियों की सब्जी भी बनाई जाती है। इसकी पत्तियां वहां पर रहने वाले जानवर खाते हैं। तो ये इन सभी सेंटेंसेस को जो है पॉइंट बाय पॉइंट लिखिएगा कि वहाँ के जो पत्तियाँ होती है इस पेड़ों की, वहाँ के रहने वाले जानवर खाते हैं। और इसकी छाया में तुम जैसे बच्चे, बहुत से बच्चे खेलते भी हैं। तो ये ऊपर जितने भी पॉइंट दिए गए हैं यहाँ से लेकर कि ये रेगिस्तानी इलाकों में पाया जाता है, इसे ज़्यादा पानी की ज़रूरत नहीं होती है, इस पेड़ की छाल दवा बनाने के काम आती है, इसकी लकड़ी को कीड़ा नहीं लगता है, ठीक है। इस पेड़ की फलियां फलियों से सब्जी बनाई जाती है, इसकी पत्तियां वहाँ पर रहने वाले जानवर खाते हैं। तो इतने सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट बन करके सामने आते हैं। तो इस लेसन में इतने ही इंपॉर्टेंट पॉइंट दिया गया है। आगे लेसन के लिए नेक्स्ट वीडियो जरूर देखिएगा।